नमस्कार, मैं हूं Dr Arati Dave Lalchandani और आपका एक बहुत कॉमन सवाल है जिसका आज मैं जवाब दूंगी इस वीडियो में। मैं हमारे वीडियो देखते रहिएगा, आपका बहुत ज्ञान बढ़ेगा ताकि हृदय रोगों से आप बचे भी रहेंगे और आपको आसान रास्ता मिल जाएगा इलाज कराने का। तो मान लीजिए आपको हृदय रोग है और Coronary Artery Blockages है, आपका एक कॉमन सवाल होता है कि कितनी अर्जेंसी है कि इसका इलाज कराएं, क्या बहुत जल्दी है, क्या कुछ हो जाएगा, क्या हमें दौड़ के तुरंत एंजियोप्लास्टी bypass कराना चाहिए या वक्त मिलता है रुक सकते हैं, प्लान्ड वे में जा सकते हैं। तो दो तरह की प्रॉब्लम होती है। एक में आप इलेक्टिव सर्जरी या मैनेजमेंट रिवैस्कुलराइजेशन करा सकते हैं। इलेक्टिव मतलब समय लेके प्लान करके डॉक्टर से बात करके अपॉइंटमेंट लेके कर सकते हैं। दूसरी होती है इमरजेंसी, इमरजेंसी रिवैस्कुलराइजेशन। रिवैस्कुलराइजेशन मतलब होता है blood circulation coronary artery blockages के बाद रिस्टोर करना, वापस से ब्लड सर्कुलेशन लौट आए, इसके लिए आपको अर्जेंट रिवैस्कुलराइजेशन कराने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये किस कंडीशन में आपको अर्जेंट करना पड़ेगा, वो कंडीशन है जैसे आपको एक्यूट heart attack हुआ, बहुत तेज़ सीने में दर्द हुआ, आधे घंटे तक हुआ, आपको लगा आपकी जान निकल जाएगी, खूब पसीना छूटा, हो सकता है आपकी टट्टी पेशाब छूट जाए और मरीज बहुत सीरियस हो जाए, नब्ज़ गिर जाए, धड़कन होने लगे या धड़कन रुक जाए थोड़ी देर के लिए, सांस उखड़ जाए, पल्मोनरी एडिमा में, कार्डियक फेलियर में पेशेंट चला जाए, कार्डियोजेनिक हार्ट फेलियर हो जाए उसको। तो अगर इस तरह की स्थिति आती है तो बहुत अर्जेंसी रहती है। अगर आप चार छः घंटे के अंदर, बारह घंटे के अंदर आप कोई भी कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल या कार्डियक सेंटर पहुंच जाते हैं और अगर वो आपका तुरंत कार्डियक कैथेटराइजेशन लैब में ले जाकर आपको एंजियोग्राम करके देख के और तुरंत हाथ के हाथ अगर प्राइमरी एंजियोप्लास्टी, मतलब हाथ के हाथ जो ब्लॉक देखा उन्होंने एंजियोग्राफी में वो तुरंत खोल दिया, तो वो बेस्ट है और वो एक बहुत अच्छा तरीका है। उससे जान भी बचती है, उससे मायोकार्डियम बचता है, आपका हार्ट मसल सेव होता है, हार्ट की लाइफ शॉर्टन नहीं होती, जितनी है उतनी रहती है अटैक के बावजूद, तो लाइफ स्पैन बढ़ जाता है उससे। तो प्राइमरी एंजियोप्लास्टी करा पाए तो बेस्ट है। लेकिन अगर देर हो चुकी है और ये heart attack सेटल हो गया, आपका दर्द सेटल हो गया, आराम मिल गया, सांस नहीं फूल रही है और आपका बीपी नहीं गिर रहा, आपका हार्ट धड़कन नहीं रुक रही है, तो आप ऐसे में वेट कर सकते हैं, डॉक्टर के यहाँ ज़रूर दिखाइए। लेकिन आप प्लान्ड वे में रिवास्कुलराइजेशन करा सकते हैं। एंजियोप्लास्टी stent bypass नहीं भी कराना हो तो एक्सटेंडेड ऑप्टिमल मेडिकल थेरेपी या फिर इंट्रावीनस तरीके होते हैं ड्रग देकर ब्लॉक्स खोलने के, वो कर सकते हैं। लाइफस्टाइल चेंजेस से कर सकते हैं, रिस्क फैक्टर मैनेजमेंट से भी आपका ब्लॉक खुलता है। एंटी प्लेटलेट दवाएं होती हैं, प्लेटलेट्स के ही क्लॉट बनते हैं, उसको डिज़ोल्व कर सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल लिपिड्स को एकदम नीचे ला सकते हैं। हाई डोज स्टैटिन नाम की दवा लेकर, हाई डोज स्टैटिन लेने से आपका तुरंत ये देखा गया है कि तुरंत आ, कुछ मिनटों में ही आपका जो ये अथरोमा है, जो कोलेस्ट्रॉल का या फैट का जो आपका ब्लॉकेज बना हुआ है, वो श्रिंक कर जाता है और आपका सर्कुलेशन रिस्टोर होता है। तुरंत आप जब कोरोनरी वेसोडायलेटर लेते हैं, कोरोनरी आर्टरी डायलेट करते हैं, रास्ता बन जाता है, आपके ब्लॉक खुलते हैं। इंट्रावीनस बीटा ब्लॉकर भी लगाए जाते हैं। ये दवाएं भी क्या करते हैं कि आपका हार्ट का वर्कलोड कम करके आपका मायोकार्डियम को भी सैल्वेज करते हैं, आपके हार्ट मसल को बचाते हैं और आपके पंप एक्शन कम करके और सडन डेथ से भी बचाते हैं आपको, इंजरी से, हार्ट की इंजरी से बचाते हैं। तो ये बहुत तरह की दवाइयाँ होती हैं। अर्जेंट ट्रीटमेंट ज़रूर करना चाहिए। ब्लॉक्स हो जाए उसको भी जल्दी से जल्दी खुलवाने का प्रयास ज़रूर करना चाहिए, पर परेशान न हो। अगर आपको आराम मिल गया है और आप जिंदा तो हैं ही हैं, इसका मतलब सर्कुलेशन किसी तरह रिस्टोर हुआ है और सफिशिएंट आपका हार्ट का पंप एक्शन है। कार्डियक आउटपुट हो रहा है कि नहीं, हार्ट ठीक से पंप कर रहा है कि नहीं, इसका एक सिंपल जवाब है, सिंपल तरीका है और आंसर है वो ये कि अगर आपका यूरिन हो रहा है, आपका यूरिन प्रोड्यूस कर रहे हैं, इसका मतलब आपको एडिक्वेट सर्कुलेशन है जो किडनी में पहुंच रहा है। क्योंकि किडनी अगर सर्कुलेशन नहीं है, बीपी बहुत कम है, कार्डियक आउटपुट अगर किडनी में नहीं पहुंच रहा है सफिशिएंट ब्लड सप्लाई, तो यूरिन नहीं बनेगा और यूरिन रुक गया तो वो बहुत गंभीर स्थिति होती है। फिर भी हार्ट में जो कुछ भी है प्रिवेंटिव है, तो जो है आप पहले कर सकते हैं, बाद में कुछ नहीं कर सकते। एक बार हार्ट अटैक हो गया, हार्ट मसल डैमेज हो गया या कोई ऐसी स्थिति आ गई तो सडन डेथ भी हो सकता है। इसीलिए जो है पहले करना है। प्रिवेंशन बहुत इम्पॉर्टेंट है हार्ट के मामले में, बचाव बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो यंग एज से ही हार्ट से मेरे बहुत सारे वीडियोस आप देख सकते हैं, heart disease, heart attack, coronary artery blockages prevent करने का, होने के बाद भी उसको कैसे मैनेज करें, इसके भी वीडियोस हैं और इसी के लिए बनाते रहेंगे। हार्ट ब्लॉक हो भी गया तो भी कैसे, इसके लिए भी look out for these videos कि होने के बाद भी क्या कर सकते हैं इसके बचाव के लिए या उसको ब्लॉकेजेस को कम करने के लिए। और रिवास्कुलराइजेशन के लिए मैंने बहुत वीडियोस बनाए, उन्हें भी देखिएगा। इसी के साथ नमस्कार, धन्यवाद।